ऐप को डाउनलोड कर लेना। और यहां पर साथियों मेरे अलग अलग प्रकार के बैच चल रहे हैं और यहां पर इस समय छूट भी चल रही है, आप आज ही जाकर साथियों ज्वाइन कर लेना। मेरे यहां पर ये सब्जेक्ट की क्लास होती है। पेपर 1 मैं खुद पढ़ाता हूं, हिंदी साहित्य मैं खुद पढ़ाता हूं, हिस्ट्री डॉक्टर सुरेंद्र पढ़ाते हैं, होम साइंस डॉक्टर नीलू पढ़ाते हैं, उसी प्रकार से एजुकेशन, सोशोलॉजी, पॉलिटिकल साइंस, ऐसे तमाम सब्जेक्टों के हमारे यहाँ पर कोर्सेज चल रहे हैं। तो आप साथियों अगर फीस देने में सक्षम है, बहुत नाम मात्र है, तो यहां ज्वाइन करो। अगर आपको लगता है कि हम फीस देने में सक्षम नहीं है तो कोई बात नहीं, डॉक्टर लोकेश बाली है आपके लिए। आप बैच हनुमाना देखो, पेपर 1 वहां से।
क्या हाल है साथियों, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, कैसे हो? फटाफट से आ जाइए। आज थोड़ा समय में बदलाव हुआ है हमारा, कुछ तकनीक आ गई थी इसलिए, नहीं तो मैं समय में बदलाव नहीं करता हूं, आप सभी को पता है। कुछ तकनीकी समस्या के चलते समय में थोड़ा सा आज के लिए केवल बदलाव किया गया है। आज हम पढ़ेंगे शिक्षण के उद्देश्य, ऑब्जेक्टिव ऑफ टीचिंग। तो फटाफट से अपनी कॉपी पेन निकाल लो, ऑब्जेक्टिव ऑफ टीचिंग को पढ़ेंगे, समझेंगे कौन कौन से महत्वपूर्ण बिंदु हैं और किस प्रकार से आपसे क्वेश्चन यहां पर पूछे जा सकते हैं। इन्हीं तमाम चीजों पर आज साथियों हम लोग चर्चा करने वाले हैं। Hi, hello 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 hello, कैसे हो? स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है पूजा जी, स्वागत है। Hi Anjali, hi Tanisha, hi Mona, Nikita, Pankaj, Manisha, Shivani, सारे दोस्तों का स्वागत है। क्या हाल चाल, कैसे हो सबके सब? क्या चल रहा है जीवन में सब कुछ? Hi Shweta, hello Vinita, hello Praveena Devi, hello Champa Dhaiya, hello Anuradha Garg, hello Muskan Agarwal, Radhe Radhe, Radhe Radhe बेटा, राधे राधे, सबका स्वागत है। Hello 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 hello. चलिए, good morning, good morning, good morning, Radhe Radhe, Radhe Radhe भाई, राधे राधे, सबका स्वागत है, सबका स्वागत है। योगिता, राधे राधे, पूजा, संध्या, अंकिता, चलिए श्वेता चौहान, करें शुरू। जीवन में संघर्ष है अभी तो सर, तनिषा, संघर्ष रहना भी चाहिए बेटा। जिस दिन संघर्ष खत्म हो गया उसका लगा लो कि जीवन खत्म हो गया। आदमी को हमेशा संघर्षरत रहना चाहिए, लड़ते हुए रहना चाहिए। अभी पढ़ने के लिए लड़ रहे हो, बाद में नौकरी करने के लिए लड़ोगे, बाद में फिर बाल बच्चों से लड़ोगे, सब चीजों से लड़ते ही रहोगे। <laughs> चलिए गाइस, शिक्षण के उद्देश्य सामाजिक व मानवीय मूल्यों को विकसित करता है। ये बात मैं पिछले 50 बार आपको समझा चुका हूं, जो पहली क्लास में भी ये बात पर मैं चर्चा कर चुका हूं कि शिक्षण क्या है, सामाजिक और मानवीय मूल्यों पर बल देता है। पहला बिंदु। अगर कोई भी बिंदु समझ ना लगे तो आप मुझसे निसंकोच एक एक चीजें पूछ सकते हैं कि सर ये चीज हमको समझ ना लगी।
सर मैं आज पहली बार आपकी लाइव क्लास देख रही हूं, रानू, क्या बात है, स्वागत है बेटा आपका। चलिए, शारीरिक व मानसिक विकास। अब देखो, एजुकेशन से, शिक्षण से आपका शारीरिक और मानसिक विकास होता है, क्योंकि अगर आप पढ़ोगे लिखोगे बनोगे विद्वान तो अपने शरीर के बारे में भी जान पाओगे कि हम क्या खाने से शरीर को नुकसान है, क्या खाने से शरीर को नुकसान नहीं है, किस किस तरीके से हमको अपनी बॉडी की केयर करनी चाहिए, है ना। और मानसिक विकास भी, क्योंकि आपका मस्तिष्क भी अच्छा हो जाएगा जब आपका बॉडी अच्छा रहेगा, आपका मन अच्छा रहेगा, अच्छा पढ़ोगे, अच्छा लिखोगे, अच्छे कमाओगे, सब कुछ जीवन में अच्छा रहेगा, तो मानसिक के तौर पर भी आप लोग सही रहोगे और विकास होगा। मानसिक विकास का मतलब यह है कि आपका दिमाग बढ़ता जाएगा, आप चीजों को सीखते सीखते जाओगे, अच्छा पढ़ोगे, अच्छा पहनोगे, अच्छा मतलब हर चीज जीवन में अच्छी अच्छी आपके सामने होती चली जाएंगी, राइट। ये है शिक्षण पढ़ने का फायदा। आध्यात्मिक और नैतिक विकास, आपको पता है विद्या ददाति विनियम, विनियम ददाति पात्रताम, यानी विद्या आदमी को नैतिक बनाती है, विनम्र बनाती है, तो नैतिकता पर बल देता है। आध्यात्मिक यानी आत्ममनन की इच्छा देती है, खुद से बात करने की इच्छा डेवलप करती है एक प्रकार से। परिस्थितियों से अनुकूलता, देखो आप लोग पढ़े लिखे लोग हैं, हमेशा जैसी हवा चलेगी वैसे ही पवन तिवाई रख लेंगे, उसके अनुसार ही जिस तरह से जिधर को हवा बह रही है उधर को ही तिवाई रख लेंगे। यही है साथियों कौन सा, आध्यात्मिक व नैतिक विकास। किसे कहते हैं इसको? आध्यात्मिक व नैतिक विकास कहते हैं साथियों इसे, आध्यात्मिक व नैतिक विकास। परिस्थितियों से अनुकूल बैठाना यानी कि आप अपने अनुसार परिस्थितियों से सामंजस्य बिठा लोगे। आप जब आपको लगेगा कि यार यहाँ खतरा है तो उसी तरह से बात करोगे, जब आपको लगता है कि यार यहाँ सही मामला है तो यहाँ उसी तरीके से बात करोगे। अब मान लो कि आप कई बार देखा होगा कोई कुछ मनचले नायक नायिका होते हैं, कुछ ऐसी हरकत कर रहे हैं जब उनको लगता है कि पिट सकते हैं तो उसी तरीके से बगल बचा के भाग लेते हैं। जब उनको लगता है कि यार यहाँ कुछ हो सकता है तो वहां पर उसी तरीके से करते हैं। भानु प्रताप स्वागत है बंधु आपका। तो यह है कि परिस्थितियों से अनुकूलता आप लोग बिठा लोगे। जैसे अभी आपने बिठा रखी है कि यार हमको पढ़ना है, हर हालत में पढ़ना है, और अभी समय ज्यादा से ज्यादा बच्चे मुझे लाइव इस समय देख रहे हैं। अब देखो, शिक्षण के साथ साथ सहपाठियों और विद्यालय वातावरण, शिक्षण के साथ साथ सहपाठियों और विद्यालय वातावरण। आज हिंदी साहित्य वालों की क्लास है, आज 8 बजे से हिंदी साहित्य वालों की क्लास भी है।
शिक्षण के साथ साथ सहपाठियों से वार्तालाप कोई ज्यादा कठिन नहीं है, तो थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ रहा हूं इनको। जीवन को पूर्णता और व्यापक प्रदान करना, जीवों को पार्जन, जीवों को पार्जन का मतलब होता है जीवन को चलाने के लिए जो खर्च होता है। जैसे आप पढ़ोगे लिखोगे तो नौकरी लगेगी, नौकरी लगेगी तो आपको जीवन पार्जन आपका अच्छा हो जाएगा। जीवों को पार्जन, ज्ञान की वृद्धि होगी पढ़ने से, बौद्धिक चरित्र का निर्माण होगा पढ़ने से, आपसी सहयोग की भावना डेवलप होगी पढ़ने से। ठीक, आ जाइए। अब हम बात करते हैं शिक्षण की विशेषता के बारे में। जो लोग अंग्रेजी विद्यार्थी, जो अंग्रेजी के शब्द पढ़ना चाहते हैं, वो मैंने एक साइड यहां पर अंग्रेजी भी लिख रखी है। ओके, जो आपको नोट्स दिए जाएंगे वो अंग्रेजी और हिंदी के दिए जाएंगे। वह पिछले दिन ही आपको मैं नोट्स देने वाला था, लेकिन मैं सोच रहा था कि मैं शिक्षण की विशेषताओं को तीन तीन क्लास का एक साथ दूंगा, इसलिए मैंने कल नोट्स नहीं दिए। मैंने बोला था कल दूंगा, बट मैंने जानबूझ के नहीं दिए क्योंकि मैं इन चीजों को भी इसमें इंक्लूड करना चाहता था। तो अब 1 से लेकर 3 तक आपको नोट्स आज मिल जाएंगे। और अब मैं ये सोच रहा हूं कि मैं आपको, ठीक, आइए अब है साथियों शिक्षण की विशेषता क्या क्या है। क्या है शिक्षण की विशेषता? शिक्षण की विशेषता है प्रगतिशीलता। अगर आप पढ़ोगे लिखोगे तो आपके विचार क्या होंगे, प्रोग्रेसिव मेंटेलिटी बनेगी आपकी। आप रूढ़िवादी सोच से आप इतर हो जाओगे, पुराने जमाने की सोच को आप त्याग दोगे। इसे कहते हैं प्रोग्रेसिव या प्रगतिशील सोच। ठीक है, इसके बाद में विद्यार्थी और शिक्षक का सहयोग करेंगे आप आपस में। विद्यार्थी और शिक्षक सहयोग, इसका मतलब क्या हुआ, यानी कि आप आपस में, जैसे कि आप प्रोफेसर बन जाओगे तो क्या आप अपने विद्यार्थियों की मदद नहीं करोगे? करोगे। तो यहां में विद्यार्थियों की और साथियों प्रोफेसर्स की आपस में मदद होती है। सर पूरे यूनिट का एक साथ दीजिएगा, नहीं नहीं नहीं, पूरे यूनिट अभी मैं क्या करूंगा, क्लास के साथ साथ भी दूंगा और फिर जब पूरा यूनिट हो जाएगा ना तो फिर एक बंच दूंगा पूरा आर पार, एक साथ पूरा बंच, ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे। नोट्सों की जिम्मेदारी मेरी है। मैं क्या करूंगा, क्लास के साथ साथ भी दूंगा, दे दिया मान लो अभी, और जैसे ही हमारा यूनिट कंप्लीट हो गया फिर मैं क्या करूंगा, पूरा बंच एक साथ दे दूंगा, ऐसे कर लूंगा। अभी रुको एक फोन ले लेता हूं। हाँ सुरेश,
ये कह रहा हूँ क्लास ले रहे
बोलो।
राम भाई साहब से बात हुई, जो उधर की साइड है ना या जयपुर हाईवे वहाँ के एक 500 वर्ग का प्लॉट है
अरे नहीं यार, वो डूंगर के पार पार नहीं जाएंगे अपन।
हाईवे पे, तो उसमें करे एक पार्टी है 1 करोड़ का लगा हुआ तैयार है और तुम्हारे 50-50 का है और एक है मैनेजर से 50 लगा हुआ तैयार है, 2 करोड़ की प्रॉपर्टी है।
नहीं नहीं, आपने ऐसे नहीं समझ फंसेंगे सुरेश इन सब जाल में, बाद में दिक्कत आती है अगर बेचना हो तो, जैसे आपको बेचना और उनको नहीं बेचना, बहुत दिक्कत आती है ऐसे अपन किस।
लगवा करवानी पड़ा।
नहीं नहीं, पार्टनरशिप में नहीं, पर अगर
एक जो कटी घाटी है ना, एक कटी घाटी को बेस्ट हुआ है खूब है यार, एक प्लॉट को 65-85 लाख को है।
ना ना इतने वो मत कर, अपन को इतना बड़ा इन्वेस्ट नहीं करना, और मिल जाएगा तो इतना परेशान मत हो, धीरे धीरे देखता रहे।
और वह इशू है मतलब बीच कटी घाटी पे ऑन रोड।
अरे वो तो ज्यादा आउट ऑफ जा रहा है चीजें, इतनी नहीं, आदमी आदमी कर्जवान हो जाए तो कोई मतलब नहीं ना, कर्जा करके क्या मतलब इन चीजों से।
पर जैसे आपनी पत्र है ना कटी घाटी में जब यार ऐसा मतलब या यही है, यही सही है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं, इतना इतना आदमी कर्जवान होके ये सब चीजें नहीं कर सकता भाई, ठीक है। चलिए पढ़ लिया होगा आपने। विद्यार्थी क्रियाशीलता की उपस्थिति, संवेगात्मक स्थिरता की उपस्थिति, और चलो ये इन चीजों को समझा देता हूं। संवेगात्मक स्थिरता, संवेग यानी कि भावना, संवेग का मतलब क्या होता है? भावना। इधर देखिए मैं लिखा देता हूं, चिंता ना करो। संवेग का मतलब क्या होता है? भावना होता है, भावना। इमोशंस क्या होता है? संवेग का मतलब होता है इमोशंस होता है। अब यहां पर आपके, अगर आप शिक्षण की विशेषता क्या है कि आप इमोशन आपके स्थिर हो जाएंगे, आप इतने मैच्योर हो जाओगे कि बहुत ज्यादा खुशी में पगलाओगे नहीं और बहुत ज्यादा गम में बिखरोगे नहीं, थोड़ा सा स्थिति आपकी स्थिर हो जाती है शिक्षण से। प्रभावी नियोजन, नियोजन का मतलब क्या होता है कि आप कहां पर खर्च करते हो, यानी कि अगर आप पढ़े लिखे हो जाओगे, समझदार हो जाओगे तो अपना खर्च अपने हिसाब से ही करेंगे, इसे कहते हैं साथियों प्रभावी नियोजन। प्रभावी नियोजन का मतलब, जैसे अभी थोड़ी देर पहले एक कॉल आया है ना, मैंने उसको बताया कि भाई आदमी को कर्जवान नहीं होना चाहिए, किसी भी प्रॉपर्टी को खरीदो या कुछ भी करो, बट इतना भी नहीं हो उनके आदमी कर्जे में ही दब जाए। इसे कहते हैं नियोजन, कि आदमी सोच समझकर इन्वेस्ट करे, सोच समझकर चीजें खरीदे। आपकी मान लो कि आपकी कैपेसिटी है 10,000 का मोबाइल खरीदने की और आपने मान लो 1.5 लाख का मोबाइल खरीद लिया, ये अच्छे नियोजन की समझ नहीं है, ये अच्छी बात नहीं है। आपकी जितनी कैपेसिटी आप उसके अनुसार ही काम करो, राइट। तो ये इसे कहते हैं अच्छा नियोजन। उसके बाद में लोकतांत्रिक आदर्श के अनुकूल, देखो अगर आप पढ़े लिखे हो तो आप हमेशा लोकतांत्रिक मूल्यों पर काम करोगे, आप कोई भी फ्रॉड काम नहीं करोगे, आप समझदारी से काम करोगे।
ओके, उत्तम विधियों पर आधारित, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कक्षा व्यवहार आपका, सहानुभूति एवं दया पर आधारित आप, यानी कि आपके अंदर थोड़ा सा इमोशंस रहेंगे कि आप सॉफ्ट हो जाओगे, हमेशा बहुत ज्यादा अग्रेसिव नहीं रहोगे। आपने देखा होगा जो कम पढ़े लिखे लोग हैं इतने अग्रेसिव रहते हैं, लठ हाथ में रखते हैं, लठ हाथ में, लाठी हाथ में रखते हैं कि आ जा आ जा, जबकि पढ़ा लिखा आदमी ऐसी बात नहीं करता है। ओके, चलिए अब बताओ, प्रभावी नियोजन का मतलब होता है इफेक्टिव। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर प्रभावी का मतलब क्या होता है? प्रभावी का अंग्रेजी का मतलब होता है इफेक्टिव, यानी आप जो भी काम कर रहे हो ना, प्रभाव। जैसे मैं इस समय पढ़ा रहा हूं, अगर अच्छा पढ़ाऊंगा तो वो प्रभावी है, नहीं पढ़ाऊंगा तो प्रभावी नहीं है। तो इसी प्रकार से प्रभावी मतलब इफेक्टिव, अच्छा नियोजन, यानी आप जो भी खर्च करो, जो भी इन्वेस्टमेंट करो, वो अच्छी होनी चाहिए। इसी को कहते हैं सावित्री, इसी को कहते हैं प्रभावी। जैसे आप पढ़ोगी, JRF पास करोगी, तो आपके घर वाले भी कहेंगे यार हमारी छोरी सावित्री बहुत प्रभावी है, बहुत प्रतिभावान है। और अगर नहीं पढ़ोगी, अरे ना, इसका शादी कर दो, ब्याह कर दो, इसका छोरी कोई काम की नहीं है, अब फटाफट दूसरे घर भेजो इसको। तो यानी पढ़ने लिखने वाले प्रभावी और इफेक्टिव बच्चे का हर कोई साथ देता है। प्रगतिशीलता क्या है सर? ये मैंने शुरुआत में बताई थी, इसका होता है प्रोग्रेसिव। प्रगतिशीलता का मतलब है आप रूढ़िवादी दकियानूसी जो सोच है आपकी, उसको त्याग दो। जैसे पहले के जमाने में महिलाओं को इतना पढ़ने का अधिकार नहीं देते थे और बचपन में ही शादी कर देते थे, लेकिन आजकल लोगों ने इस दकियानूसी रूढ़िवादी विचार को त्याग दिया और प्रोग्रेसिव सोच अपना ली। अब अधिकतर लोग बच्चियों को पूरा पढ़ने का मौका देते हैं, उनको नौकरी लगने का मौका देते हैं और फिर जाके शादी विवाह के बंधन में बंधते हैं। इसे कहते हैं प्रगतिशील सोच। आपने देखा होगा कि कुछ लोग हैं जो अभी भी, जैसे आप देखते होंगे पर्दा प्रथा है, ऐसी बहुत सारी पर्दा प्रथा या बहुत सारी ऐसी प्रथाएं हैं जो परिवार में चलती आ रही हैं। कुछ लोग इतने प्रगतिशील सोच के हैं जो पर्दा प्रथा में विश्वास नहीं रखते, महिलाओं का पुरुषों का समान रूप से बोलने का अधिकार देते हैं, उनको समान रूप से अपनी बात कहने का अधिकार देते हैं। ये इसी को प्रगतिशीलता कहते हैं, और क्या कहते हैं, इसी को प्रगतिशीलता कहते हैं। सर निर्देशात्मकता का अर्थ क्या है? योगेश कुमार।
निर्देशात्मकता। आप अगर पढ़ोगे लिखोगे कुछ बनोगे तो आपके अंदर निर्देश देने का, आदेश देने की क्षमताएं विकसित हो जाएंगी। इसका सेंस यहां पर इस चीज से है कि आप आदेश या निर्देश देने के सक्षम बनोगे अगर आप शिक्षण करोगे तो। सर मैं कब से ज्वाइन करने की कोशिश कर रही हूं पर स्क्रीन पर मेरा नाम आ रहा है बट आप पढ़ा रहे हो वो कुछ नहीं आ रहा। बेटा ऐसा करो, आप एप्लीकेशन को फिर से बंद करो उमेश, और फिर से देखो, शायद आपको दिखाई देने लग जाए, क्योंकि जब इंटरनेट आदमी का स्लो होता है तो ये सारी चीजें कई बार दिक्कत आने लग जाती हैं। लेकिन आप सबको दिखाई दे रहा है, आपको दिखाई नहीं दे रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि आप एक बार ये करो कि सर कल मैं कॉलेज गई थी, वहां पर सबसे आपकी क्लास का प्रचार कर दी, टीचर स्टूडेंट सभी को बता दी, अब सब आपका चैनल ज्वाइन करेंगे। <laughs> दिवांशु मिश्रा भाई बहुत बढ़िया भाई। <laughs> बढ़िया यार, बढ़िया बढ़िया बढ़िया, बिल्कुल यार। देखो अगर अच्छी चीजों का तो बिल्कुल आप हेल्प करो मेरी इस तरीके से, बहुत बढ़िया। प्रतीक्षा, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कक्षा व्यवहार का क्या मतलब है? प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कक्षा व्यवहार का मतलब ये हो गया कि अगर आप शिक्षण करोगे अच्छे से, आप पढ़ोगे लिखोगे, तो जो आपका व्यवहार है लोगों के प्रति वो क्या हो जाएगा साथियों, उसमें सुधार रहेगा। आप जब किसी से मिलोगे तो मैच्योरिटी के साथ मिलोगे। अगर वो आपसे नहीं दूर है, पीठ पीछे, वो ना पीठ पीछे, सामने और पीठ पीछे, ये लगा लो। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष का मतलब है तो सामने और एक पीठ पीछे। जैसे सामने बात करे, हिम्मत हो तो सामने आ, यह है प्रत्यक्ष। पीठ पीछे बात मत करना मेरे कभी भी, यह अप्रत्यक्ष। यानी इससे क्या है कि हमारा प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष जो व्यवहार है वो साथियों सुधरता है। उमेश एक बार आप ऐसा करो, एप्लीकेशन को बंद करके फिर से चलाओ बेटा।
Thank you Varsha, thank you भाई, thank you everyone. जो आप लोग जितने भी बंधु हैं, मेरे दोस्त हैं, आप लोग जो कहते हो बच्चों से जाकर कि आप डॉक्टर लोकेश बाली के वहां पर ज्वाइन करो, मैं खुद पढ़ रही हूँ या पढ़ रहा हूँ, तो अच्छा लगता है। उससे उनका भी भला है और आपका भी जो अपने दोस्त या टीचर के प्रति, शिक्षक के प्रति जो आपका जो भाव है उसमें भी साथियों वो होता है। आपको भी अच्छा लगेगा अगर मेरे कहने से सर की क्लासेस देखने इतने लोग आए या कोई और बच्चा पास हो रहा है। जैसे बहुत से लोग ना भटकते रहते हैं, कोई पेपर 1 देख रहा है, कहीं मिल नहीं रहा, अच्छी कोचिंग नहीं मिल रही, ढूंढ रहा नहीं मिल रहा, आपने बता दी अच्छी जगह आ गया, तो ये बहुत बड़ी बात है। सर आप बड़े जोश में पढ़ाते हो। <laughs> मंजू जी thank you भाई, मंजू जी। चलिए शुरू करें। अब ये इस बिंदु में देखो, आप कोई समस्या है क्या, कोई दिक्कत हो तो बोलो, अगर कोई दिक्कत नहीं तो मैं आगे बढ़ूं, या कोई शब्द में भी कोई समस्या है तो मैं 30 सेकंड का समय और देता हूं आप लोगों को। ये सारे क्वेश्चन ना घूम फिर के बनते हैं। ये मोना कह रहे बिल्कुल नोट्स आपको साथ साथ ही बनाना है मोना जी। क्लियर? चलो आगे, ग्रेट। चलिए अब कुछ बिंदु और रह गए थे इसके। एक है विद्यार्थी शिक्षक के घनिष्ठ संबंध और निदानात्मकता। एक शब्द समझो निदानात्मक, एक शब्द होता है निदानात्मक, उपचारात्मक, इन दोनों का एक ही काम है, हल निकालना। इनका एक ही अर्थ है, हल निकालना। देखो क्या है कि अगर आप पढ़ोगे लिखोगे ना तो किसी भी चीज का हल निकाल लोगे, उपाय निकालना, उपाय, उपाय, हल का मतलब नहीं समझोगे, उपाय समझ जाओगे। निदानात्मक उपचारात्मकता का एक ही मतलब है किसी भी समस्या का हल निकालना। अगर मान लो आप कोई समस्या में फंस गए, पढ़े लिखे व्यक्ति हो, तो आप उस समस्या का हल निकाल लोगे येन केन प्रकारेण। इसे कहते हैं जीवों को उपार्जन का अर्थ बता दीजिए, फिर से बता दीजिए सर एक बार। योगिता बेटा, योगिता बता चुका था जीविकोपार्जन का, लेकिन फिर से बता देता हूं, आप ध्यान से सुना करो। जीविकोपार्जन का मतलब होता है जो जीवन चलाने के लिए जो एसेट्स होते हैं, यानी कि आप पढ़ रही हो, केवल पढ़ने से तो जीवन नहीं चलेगा ना, जब आपकी नौकरी लगेगी, नौकरी से जो धन मिलेगा आपको, वो आपका जीवन को उपार्जन के लिए जरूरी चीज है। इसलिए आप सबकी जीविकोपार्जन के लिए आपकी नौकरी लगना जरूरी है।
फर्स्ट पेपर तो यहीं से पढ़ लेना बेटा पूजा, लेकिन आपको सेकंड पेपर के लिए कहीं और ज्वाइन करना पड़ेगा क्योंकि हम इस सब्जेक्ट को पढ़ाते नहीं है। चलिए आगे बढ़े। विद्यार्थियों के पूर्व ज्ञान का उपयोग, यानी पहले से अगर आपने कोई चीज सीख रखी है तो वो आपको अगली चीज सीखने में सहायता प्रदान करती है। अपेक्षित सूचनाओं का, अपेक्षित का मतलब होता है उम्मीद, अपेक्षित सुने एक प्रकार से उम्मीद, मतलब उम्मीद, जैसे अपेक्षित का मतलब होता है उम्मीद भी नहीं कह सकते इसको पूरी तरीके से। जैसे मुझे आप लोगों से अपेक्षा है कि आप इस बार जेआरएफ करोगे, आपके माता पिता को आपसे अपेक्षा है कि आप प्रोफेसर बनोगे, इसको कहते हैं अपेक्षा। अपेक्षित सूचनाओं का आदान प्रदान, आदान प्रदान मतलब जो मेरे और बीच के आपके बीच में जो बातें हो रही हैं आदान प्रदान, शिक्षक, दार्शनिक एवं मित्र की भूमिका में। जैसे मैं आपसे हमेशा क्या कहता हूं, आपने कभी क्लास में देखा होगा, मैं आपसे कहता हूं कि या आप मुझे टीचर के रूप में देख सकते हो, आप मुझे मित्र के रूप में देख सकते हो, आप मुझे छोटे भाई बड़े भाई के रूप में देख सकते हो। मैं आपसे हमेशा कहता हूं ना, यही बात लाइन तो कहता हूं कि आप जिस भी रूप में मुझे देखते हो, जिस भी भाव के साथ मुझे देखते हो, एक अच्छे दोस्त के रूप में देख सकते हो मुझे, आप एक बड़े भाई के रूप में मुझे देख सकते हो, आप मुझे एक टीचर के रूप में देख सकते हो, एक मेंटोर के रूप में देख सकते हो, आप जिस भी भाव से मुझे देख रहे हो, ये इसी का मतलब होता है अपेक्षित सूचनाओं का आदान प्रदान, आप और हम किस प्रकार से बात कर रहे हैं। ग्रेट, डन, इतनी चीजें। तो अब हमने क्या समझ लिया, हमने आज समझा है शिक्षण के उद्देश्य क्या क्या है, शिक्षण की विशेषता क्या क्या है। अब आइए साथियों, दो टॉपिक हम कंप्लीट कर चुके हैं, अब हम पढ़ेंगे शिक्षण के प्रकार। अब बताओ, दो टॉपिकों में अगर कोई समस्या हो तो बोलो, फिर नहीं मैं आगे बढ़ूंगा। सर मनोविज्ञान की क्लास भी करा दो, हमारे पास बेटा मनोविज्ञान का शिक्षक नहीं है, तो आपसे निवेदन यही रहेगा कि हम मनोविज्ञान, देखो इतने सारे सब्जेक्ट हैं, मेरे लिए सारे सब्जेक्टों को लाना अपने आप में चुनौती है, मेरे लिए अपने सब्जेक्टों को लाना चुनौती है, कहां से लाऊं, तो कम सब्जेक्टों पर ही काम करें हम। चलिए, शिक्षण के प्रकार।
शिक्षण है, आज थोड़ा छोटा दिख रहा होगा, मैं बोलकर बता दूंगा, थोड़ा छोटा दिख रहा है। आप ना स्क्रीन को बड़ी, आप ना मोबाइल को रोटेट कर लो, आप सबके सब ना मोबाइल को ऐसे रोटेट कर लो, बड़ा दिखेगा। रोटेट कर लो, बड़ा दिखेगा। थोड़ा छोटा है ये फॉन्ट, छोटा है, इसको मेरे ध्यान नहीं था, मैं इस फॉन्ट को बड़ा करने वाला था, मतलब मुझे मॉर्निंग तक ध्यान था कि ये फॉन्ट बड़ा करना है, पर फिर पता नहीं मैं किस काम में लग गया, तो फिर फॉन्ट को बड़ा ही नहीं कर पाया। बट जब मैं आपको नोट्स दूंगा ना तो उसमें बड़ा करके दे दूंगा, जब मैं आपको नोट्स दूंगा तो बड़ा करके दे दूंगा। सर सॉरी डिस्टर्ब करने के लिए, पर मैसेज नहीं आता क्लास का, तो पता नहीं चलता क्लास का। क्या मतलब किसी के पास भी नोटिफिकेशन नहीं आता क्या? मतलब ऐप पर तो नोटिफिकेशन आता ही होगा, अगर मान लो मैसेज भेजना बंद कर दिया है हमने तो नोटिफिकेशन मैसेज का तो आता ही होगा। नोटिफिकेशन ऐप पर आता है क्या नहीं आता है मुझे बताओ। तो इतने सारे बच्चे कह रहे हैं आता है सर, आता है सर, सब लोग कह रहे हैं आता है, तो बेटा कैसे मान ले हम आपकी बात है कि नहीं आता है? अब ये तो है नहीं कि इतने सारे बच्चों को मैं अलग से भेज रहा हूं और आपको नहीं भेज रहा, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है कि मैंने आपको नहीं भेजा हो कि चिन्हित करके कि आपको नहीं भेजना बाकी आता है बेटा, बस आपका ध्यान की बात है, आप ध्यान दे पाती हो नोटिफिकेशन पर या नहीं देती हो। अब देखो सब लोग कह रहे हैं आता है, अब बताओ मैं आपकी बात को कैसे मान लूं? जिन लोगों ने नोटिफिकेशन बंद कर रखा होगा उनका नहीं आएगा। देखो अब सब बच्चे कह रहे हैं आता है, तो मैं कैसे मान लूं बेटा कि नहीं आता? इवन क्लास स्टार्ट हो गई उसके बाद भी आता है, देख लो आता है। चलिए, कुछ बच्चे तो कॉल करते हैं और हमारी टीम को कॉल, टीम और उठा दिए कॉल तो उनको धमकाते हैं कि कोई भी क्लास का नोटिफिकेशन नहीं आता, हमको पता तक नहीं होता है। मैंने कि भाई ऐसे ऐसे अनाड़ी होते हैं। डाउनलोड करने का तरीका बता दीजिए सर। डाउनलोड की मैं देखता हूं नए वाले बैच में डाउनलोड की फैसिलिटी दे रखी कि नहीं दे रखी मैंने। ये नया बैच स्टार्ट हुआ है ना, तो मैं देखता हूं कि मैंने डाउनलोड की फैसिलिटी दे रखी है कि नहीं दे रखी है। अगर नहीं दे रखी होगी तो आज शाम तक मैं डाउनलोड की फैसिलिटी दे दूंगा।
चलिए शिक्षण का प्रकार देख लेते हैं क्या है। शिक्षण को विभिन्न आधारों पर वर्गीकृत किया गया है। अब कौन कौन से आधार पर वर्गीकृत किया गया है, इस चीज को ध्यान से समझने की जरूरत है। एक है शासन व्यवस्था के आधार पर। क्या है? शासन व्यवस्था के आधार पर एक वर्गीकरण है, शासन व्यवस्था के आधार पर। अगला देखते हैं, एक है साथियों अधिगम स्तर के आधार पर, यह है दूसरा नंबर। एक शासन व्यवस्था के आधार पर, एक दूसरा है अधिगम व्यवस्था के आधार पर। एक है साथियों शैक्षणिक प्रबंधन के आधार पर। अब आइए मैं सबसे पहले शिक्षण के प्रकार में शासन व्यवस्था के आधार पर कौन कौन से शिक्षण है उनको समझाने का प्रयास करता हूं। थोड़ा छोटा लिख रखा है बट समझने का प्रयास करना, मैं बोल दूंगा हर चीज को, सुन लेना और बाद में नोट्स तो आपको मिल ही जाएंगे। सर टाइम वेस्ट हो रहा है, और दूसरा अरमान कह रहे हैं कि I agree with you Nandini. कोई बात नहीं, मतलब टाइम वेस्ट मैं कर रहा हूं, मतलब ऐसा होता है कि अगर मेरे मन में अलग विचार आ रहे हैं, छोड़ो। ऐसे जब आप किसी को एग्री कर रहे हो ना बार बार, तो किसी को एग्री करवाना तो नहीं चाह रहे हो महाराज, ये तो मंशा नहीं है आपकी कि किसी को एग्री करवा लें आप, है भाई। चलिए, निरंकुश शिक्षण क्या है? शिक्षण प्रक्रिया का संचालन शासन की इच्छा के अधीन होता है, जैसे प्राचीन राजतंत्र में शिक्षा। देखो दो तीन प्रकार की शिक्षण होती है। अब मान लो मैं आपसे ये पूछता हूं कि तीन प्रकार के शिक्षण है, ये लगा लो तीन प्रकार के शिक्षण है, 1 2 3। पहला शिक्षण में क्या है? ये शिक्षण है निरंकुश शिक्षण प्रणाली। इसमें क्या होता है कि कोई भी राजा, पहले के टाइम पर राजा अपने अनुसार जो पढ़ाना है पढ़वाएंगे। जैसे मैकाले की शिक्षा नीति आई थी 1835 में आई थी भारत में, मैकाले की शिक्षा नीति, वो काला कारनामा था एक तरीके से, उन्होंने थोप दिया था यही पढ़ना है। ये क्या था? निरंकुश शिक्षण प्रणाली होती है। निरंकुश शिक्षण होता है कि अपनी मर्जी से कुछ भी पढ़वाना, उसमें समाज के हित का कोई मतलब नहीं है। जब मैकाले 1835 में भारत में आए थे मैकाले, तो मैकाले की प्रणाली एक प्रकार की निरंकुश शिक्षा प्रणाली थी, ज्यादा दिन नहीं चली। इसके बाद में एक आती है लोकतांत्रिक प्रणाली। लोकतांत्रिक प्रणाली में क्या होता है कि सब लोग अपनी अपनी राय देंगे। जैसे गांव में एक स्कूल है, सर मैं लड़की हूं, बॉय नहीं, मैंने भाई के नाम से कोर्स लिया है। हे महाराज, कोई बात नहीं, तो अब तो ये भी लीगल है, कोई दिक्कत नहीं, अब तो ये भी लीगल हो जाएगा धीरे धीरे और सब सही है, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलो ओके <laughs> ओके ओके ओके। एक होता है लोकतांत्रिक प्रणाली। लोकतंत्र का मतलब होता है जहां पर हर किसी की राय मायने रखती हो। यहां पर जैसे हर किसी की राय मायने रखती हो, इसे कहते हैं लोकतांत्रिक प्रणाली। अब मान लो आपके गांव में एक स्कूल है और वहां पर लोकतांत्रिक शिक्षण प्रणाली को वहां पर कार्य करवाना चाहते हैं। तो गांव वालों से पूछा कि भाई क्या क्या पढ़वाना चाहते हो? एक कह रहा है ये पढ़वाऊंगा, एक कह रहा है वो पढ़वाऊंगा, एक कह रहा है वो पढ़वाऊंगा, और बात ही नहीं बनेगी। इसलिए अच्छी शिक्षक प्रणाली, निरंकुश शिक्षण भी अच्छा नहीं होता और लोकतांत्रिक शिक्षण प्रणाली भी अच्छी नहीं होती। सबसे अच्छी होती है हस्तक्षेप रहित शिक्षण प्रणाली, यानी कि एक सिलेबस होता है, उस सिलेबस के अनुसार आपकी पढ़ाई होगी, उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकता। चलिए, आज क्लास का समय में थोड़ा बदलाव था, तकनीकी समस्या के चलते हम समय पर क्लास नहीं ले पाए, उसका मुझे खेद है। कल से समय पर ही होगी। तकनीकी समस्या हो गई थी इसलिए। शुरू करें, आगे देख लिए। अब आप समझ गए, शासन के आधार पर निरंकुश शिक्षण प्रणाली काम की नहीं है, लोकतांत्रिक भी काम की नहीं है, सबसे अच्छी है हस्तक्षेप रहित शिक्षण प्रणाली। आगे बढ़े। अब साथियों, अधिगम स्तर के आधार पर, अधिगम स्तर के आधार पर, अधिगम स्तर के आधार पर स्मृति स्तर पर शिक्षण एक मानसिक प्रक्रिया है जो, अब देखो एक चीज को समझने का प्रयास करो। अधिगम का मतलब होता है सीखने के आधार पर शिक्षण कैसा है। आगे का कहां है, कहां गई?
नवा जा कांच में किसा दू कर रही कांच में है।
अरे भाई साहब गुड मॉर्निंग, भाई साहब गुड मॉर्निंग।
और कांच में चक्कर लगा कांच में दियो चक्कर।
कांच में दे रही है टक्कर, कांच इसको बच्चा पसंद आता है।
उसको मुंह ठीक है भाई जाल पर को देखिए।
हेलो हेलो, नहा धोकर आ गई है भाई साहब, नहा धोकर आ गई है। गाली दे रही है, ये क्या कर रही है बता।
कुछ कह रही है, देखा आपने क्या क्या कह रही है? गुस्से में है, गुस्से में लग रही है, गाली वाली दे रही है शायद, मुझे लगता है गुस्से में कुछ गाली वाली दे रही है। हेलो माता, ये लो आप। अरे भाई अब मचल गई, अब मचल गई, मचल गई।
अब नुका मायर हूँ।
मायरे मायरे ना। चलिए गाइस शुरू करें। तो अब है ना, स्मृति के आधार पर हमको क्या है, पढ़ाई की अगर बात करें तो पहले के जमाने में हमारे जितने भी वेद पुराण जो थे ना, वो स्मृति के आधार पर थे। यानी कि एक पीढ़ी से दूसरी, दूसरी पीढ़ी से तीसरी, तीसरी से चौथी, और वैसे वैसे कर तक हम तक पहुंचाया करते थे। यानी कि रटंत विद्या पर काम था पहले सारा, हर चीज को रट लिया जाता था, बार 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 करत करत अभ्यास के जड़ मत होत सुज्ञान, और रसरी आवत जात ते सिल पर पड़त निशान। यानी कि हर चीज को बार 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 रटा जाता था। वो थे स्मृति के आधार पर। एक होता है अवबोध स्तर का शिक्षण। अवबोध का मतलब होता है समझ। जैसे अभी मैं आपको क्या करवा रहा हूं, समझा समझा कर पढ़ा रहा हूं, रटा नहीं रहा हूं। मैंने कभी भी आपसे ये नहीं कहा रट लो रट लो रट लो, नहीं, हमको रटना नहीं है, हमको कॉन्सेप्ट को समझना है। और जब हम कॉन्सेप्ट को समझ जाएंगे, उस जैसी हजार चीज यहां पर हम लोग कर देंगे। तो क्या है साथियों, अवबोध स्तर का शिक्षण को अच्छा शिक्षण माना जाता है, स्मृति स्तर के शिक्षण को अच्छा स्तर नहीं माना जाता। जबकि पहले के जमाने में जो शिक्षण हुआ करता था वो हुआ करता स्मृति के आधार पर, राइट। क्या था? स्मृति के आधार पर शिक्षण पहले हुआ करता था। सर ये बंगाली बोल रही है क्या? भाई कौन सी लैंग्वेज बोल रही है इसका तो कोई अता पता ही नहीं है, लेकिन ईवा के काम तगड़े हैं। चलिए अब आप समझ गए इसका मतलब स्मृति स्तर पर शिक्षण क्या होता है और अवबोध स्तर का शिक्षण किसे कहते हैं। अब मैं आपको फिर से पुनः समझा देता हूं, रिवीजन आप लोगों का करा देता हूं। मैं यहां पर पढ़ा रहा हूं आपके लिए शिक्षण के प्रकार कौन कौन से हैं। उनमें से पहला प्रकार है शासन व्यवस्था के आधार पर। टाइप ऑफ शिक्षण पहला क्या है? शासन व्यवस्था के आधार पर। उसके अंदर सब पॉइंट है, तीन सब पॉइंट है। निरंकुश शिक्षण जो पहले चला करता था अब काम का नहीं है। लोकतांत्रिक शिक्षण ये भी काम का नहीं है क्योंकि हर किसी की बात माननी पड़ेगी। तो सबसे बेस्ट शिक्षण है हस्तक्षेप रहित शिक्षण। अब टाइप नंबर 2 अधिगम स्तर के आधार पर, यानी सीखने के आधार पर, सबसे पहले स्मृति स्तर पर जो पहले चला करता था अब नहीं चलता। और अवबोध स्तर का मतलब होता है जो समझ के आधार पर, समझ समझ कर जो करते हैं उसी को कहते हैं अवबोध स्तर। ठीक, आइए साथियों, अब है साथियों विमर्शी स्तर का शिक्षण। आप में से कितने लोग हैं जो पार्कों में पढ़ने जाते हैं? एक मित्र, एक महिला मित्र, दोनों शुरुआत में क्या करते हैं, खासकर यूपीएससी की पढ़ाई की बात कर रहा हूं, जब मैं पढ़ा करता था, लड़का लड़की मिले और कहते हैं डिस्कशन करेंगे। क्या करेंगे? डिस्कशन करेंगे। कहाँ करेंगे? पार्क में करेंगे। कौन से में? नेहरू विहार वाले में, बतरा वाले में कर लें, पीछे की साइड। तो क्या करते थे वो, पार्क में डिस्कशन करते थे। लड़का जानता नहीं है हिस्ट्री में कुछ भी, भाई पूरी रात रात भर जग कर पूरा हिस्ट्री पढ़ रहा है और एकदम हिस्ट्री चाट गया एकदम, और जाकर अपनी महबूबा को पढ़ा रहा है। 2-4 दिन तो पार्क में पढ़ते हैं और उसके बाद में फिर वो कहीं पढ़ने लायक नहीं रहते। शुरुआत में तो ऐसा लगता है कि पढ़ते हैं, फिर बाद ओके, इसे कहते हैं विमर्शी स्तर का शिक्षण। 1-2 दिन तो ऐसे पढ़ेंगे कि भाई आज ही फोड़ देंगे यूपीएससी को ये लोग, आज ही फोड़ देंगे, आज ही निकाल लेंगे। इसलिए आप लोगों के लिए सबसे अच्छी बात है, कम से कम आप लोग विमर्शी स्तर का शिक्षण तो नहीं करते हैं। आप मानकर चलो जितने भी ग्रुप बना रखे हैं ना, ये सब डिस्ट्रैक्शन, डिस्टरबेंस के अलावा कुछ भी नहीं है। इनफैक्ट अपने जो चैट ग्रुप हैं, अपना जो चैट ग्रुप है एप्लीकेशन के अंदर, उनमें भी डिस्टरबेंस होता है, क्योंकि पूरे दिन बात करते रहते हैं। तो मैंने क्या किया है, सारे ग्रुप ही बंद कर दिए, ना रहेगा बांस ना रहेगी बांसुरी। तो मैंने वो चैट ग्रुप ही बंद कर दिए ताकि अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। क्योंकि कुछ लड़के तो इसी चक्कर में रहते हैं कि काश कोई पहले पूछते हैं कहाँ की हो आप, जैसे कि मान लो कोई लड़का लखनऊ का है, पूछेगा आप कहाँ की हो विनीता, कहाँ की हो आप, मैं जयपुर की हूँ। नहीं, फिर किसी और, आप कहाँ की हो, लखनऊ की हूँ। फिर उसके पीछे लग जाते हैं, फिर उसी जैसे ही विनीता का मैसेज आता है तुरंत उसको मैसेज करने लग जाते हैं। फिर पढ़ना लिखना छोड़कर आदमी किसी और अधिगम में लग जाता है। तो फिर मैं क्या करता हूं, फिर मैंने ऐसे लोगों के सभी रास्ते बंद कर दिए। मैंने देखा है ना, फिर मैंने सब बंद कर दिए, ग्रुप चैटिंग ही बंद कर दी, खत्म। जो कोई समस्या हो क्लास में मुझसे पूछो या फोन करके पूछो हमसे। इसलिए जितने भी ग्रुप थे सब बंद कर दिए मैंने एक दिन बैठकर।
जो भी कुछ पूछना हो मुझसे पूछो डायरेक्ट। अरे नहीं तो पढ़ने लिखने का कोई काम नहीं, पूरे दिन लगे पड़े रहते हैं, लगे पड़े रहते हैं एक दूसरे, बस बस ये चक्कर में रहते हैं कि और फोन नंबर मिल जाए जैसे तैसे करके। सर आपने व्हाट्सएप भी बंद कर दिया क्या? अरे नहीं, वो कुंती वो क्या था कि ब्लॉक हो गया था मेरा व्हाट्सएप, अब ऑन हो गया था पिछले दिन, 4 दिन ब्लॉक रहा है मेरा व्हाट्सएप, 4 दिन, अब चालू हो गया। तो 4 दिन तक जिन लोगों ने मैसेज भेजा वो मैसेज मुझे मिलेंगे नहीं। सर सोशोलॉजी क्लास 11:30 बजे तक होती है तो पेपर 1 की क्लास 12 बजे ही रहने दीजिए। मैं सोशोलॉजी वाली मैडम से बात कर लूंगा, एक्चुअली उन्होंने अभी स्टार्ट किया है तो हम लोग अपना एक देख लेंगे तरीका, बैठा लेंगे, बात कर लेंगे। सर आपकी व्हाट्सएप में कुछ रिक्वेस्ट भेजी हूँ, देख लेंगे, मेरा 3-4 दिन से ब्लॉक था, अभी चालू हो गया है। तो विमर्शी स्तर का शिक्षण का मतलब आप जानेंगे जहां पर एक दूसरे से डिस्कस होना है, तो ये भी चीजें काम की नहीं है। अब है साथियों शैक्षिक प्रबंधन व्यवस्था के आधार पर शिक्षण। ये मैं क्या बता रहा हूं, ये टाइप ऑफ शिक्षण बता रहा हूं, कितने टाइप के शिक्षण होते हैं ये मैं बता रहा हूं आपको, टाइप ऑफ शिक्षण मैं आपको बता रहा हूं। शैक्षणिक प्रबंधन व्यवस्था के आधार पर, शैक्षणिक प्रबंधन के आधार पर, on the base of educational management system. इस प्रकार के शिक्षण में कुछ बाध्यकारी नियम होते हैं जिनका पालन करना आवश्यक माना जाता है, जैसे स्थान, समय, पाठ्यक्रम, ये सब। देखो क्या होता है कि जैसे आप शिक्षण प्राप्त कर रहे हो किसी स्कूल में जाकर, किसी कॉलेज में जाकर, तो वहां पर क्या है कि आपको फिक्स समय पर जाना पड़ेगा, फिक्स समय का फिक्स सिलेबस रहेगा, फिक्स सिलेबस के अनुसार फिक्स समय पर एग्जाम होगी, फिक्स समय पर आपका रिजल्ट आएगा, फिक्स एक डिग्री आपको मिलेगी। हाँ जी मैडम,
हाँ जी सर, गुड आफ्टरनून।
जी मैडम गुड आफ्टरनून, बताइए।
सर एक बार देख लीजिए, क्लास में इसमें बनाने में कुछ दिक्कत सी आ रही है, जैसे वो कुछ चेंज वेंज हो गया है ना,
चेंज वेंज हो गया तो अब आपको तो वो सेलेक्ट करना है ना हिस्ट्री वाला,
हिस्ट्री वाला सेलेक्ट करना है।
और क्या। अब वो पहले वाले तो मैंने हटा दिए ना वैसे भी आपको, उससे आपको तो हिस्ट्री वालों की परमिशन दे रखी होगी मैंने, एक बार मैं देख लेता हूँ, रुक जाओ।
अच्छा देख लीजिए सर।
टीम मेंबर मैं देख लेता हूँ, एक सेकंड दीजिए मुझे। अनीता मैम,
नहीं होता।
नहीं नहीं अभी पुराना ही है, रुको एक सेकंड, पुराना ही चल रहा है अभी, उसको मैं अभी अभी आपको सही टाइम पर फोन कर दिया आपने मुझे। नहीं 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 अभी अभी रुक जाओ।
अब आप एक बार रिफ्रेश कर लीजिए दोबारा से। अब आपको मैंने उनकी उसकी परमिशन दे दी है हिस्ट्री के बैच की, है ना, हिस्ट्री के बैच की मैंने अब आपको परमिशन दे दी है, और आप लॉग इन कर लीजिए अपने नंबर से। मैंने हिस्ट्री के बैच की परमिशन दे दी है, सेलेक्ट कर लेना वहां पर दोनों, एक कोर्स होगा या दो कोर्स होगा, जो भी जितने भी सेलेक्ट हो उनको कर लेना, ठीक है। सर आप टाइम बहुत वेस्ट करते हो। अच्छा भाई नंदनी, कहाँ जाना है आपको वैसे टाइम को बढ़ाकर कहाँ जाना है? मतलब कोई बारात में जाना है या कहीं कोई गाड़ी ट्रेन पकड़नी है, कहाँ जानी है? शिक्षण कभी भी इस तरीके से नहीं होता है जिस अप्रोच के साथ आप बात कर रही हो। शिक्षण एक प्रक्रिया है, जिस प्रक्रिया में हम ऐसा लगना चाहिए कि ये हमारी जिंदगी का भाग है, मतलब हम उसको एक प्रेशर लेकर नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे पास केवल इतना सा सिलेबस नहीं है, केवल इतना सा सिलेबस नहीं है कि यार केवल वही पढ़ना है। हमारे पास पहाड़ जितना सिलेबस है, और अगर उसमें हम बीच में हास्य नहीं रखेंगे, बातचीत नहीं रखेंगे, तो वो ना बहुत ज्यादा हमारे ऊपर बर्डन हो जाएगा। तो हंसी मजाक भी जरूरी है। एक ऐसा लगना चाहिए कि ये हमारी जिंदगी का हिस्सा है। तुम एक काम करो, तुम एक कोई भी काम तुम्हारा फेवरेट हो उसको पूरा दिन ऐसे ऐसे करता जाओ। जैसे तुम्हें खाना फेवरेट है, तुम खाते जाओ खाते जाओ खाते जाओ, वो भी अच्छा नहीं। कोई भी काम में उसको रुचिकर बनाना बहुत जरूरी है, उसको आनंददायी बनाना बहुत जरूरी है। अगर वो काम रुचिकर या आनंददायी नहीं रहा ना, तो वो काम अच्छा हो ही नहीं सकता, चाहे आप कोई भी काम करो। जैसे क्या, हाँ, बोरिंग हो जाता है मामला। इसलिए उसको हिस्सा बनाओ जीवन का। आप केवल ये समझो कि जो मैंने आपको समझाया है वो समझ लग रहा है कि नहीं लग रहा, केवल इतना देखो आप। अगर मैं आपसे बात ही नहीं करूंगा, मैं मान लो कि जैसे कि मैं आपके कमेंट पढ़ना ही बंद कर दूंगा या मैं आपसे बात नहीं करूंगा और मैं डायरेक्ट ही एक प्रकार से पूरी चीजों को लगातार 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 पढ़ता जाऊंगा, पढ़ाता जाऊंगा, पढ़ाता जाऊंगा, तो एक लंबी क्लास नहीं कर पाएंगे। एक समय में जाके नीरसता आ जाती है। शुरुआत में हमको जोश रहता है, 2-4 दिन, 5 दिन, 10 दिन। जैसे अभी आप कॉलेज में पढ़ रही हो तो आपको लग रहा है कि जोश है, लेकिन ये जोश थोड़े दिन में समाप्त भी हो जाता है, ये जोश थोड़े दिन में समाप्त भी हो जाता है। तो थोड़ा सा एक, हाँ जी मैडम, क्या हुआ? अरे मैं तो ध्यान ही रहा था, ध्यान नहीं रहा था, मैं बना के भेजता हूँ आपको। ऐसा करो, इसको आप ना 1:30 बजे की बनाओ, 1:30 बजे की क्लास बनाओ, 1:50। हाँ हाँ हाँ। सर आयाम का मतलब क्या होता है? सर आयाम मतलब क्या होता है? आयाम, आयाम का मतलब होता है कि किसी भी हाँ देखो, हर शब्द के कई अर्थ होते हैं, लेकिन इस पंक्ति के आधार पर क्या अर्थ है वो मैं समझा देता हूं। विमर्श एक मानसिकता प्रक्रिया है, अतः शिक्षण के अंतर्गत विवेच्य बिंदुओं का आलोचनात्मक विश्लेषण करके उन पर विचार देने की समझ विकसित होती है। इस प्रकार का शिक्षण समस्या का समाधान प्रस्तुत करता है। इस प्रकार संज्ञानात्मक अंत विनियम के तीन स्तरों पर विद्यार्थियों को संज्ञानात्मक आयाम का विकास होता है। आयाम का मतलब होता है एक प्रकार का पहलू, एक प्रकार के अलग अलग पहलू। जैसे आपके जीवन में आपका पढ़ना भी एक आयाम है, जीवन में रिश्ते निभाना भी एक आयाम है, ये जीवन के अलग अलग हिस्सा है। देखो, मैंने आपको कल एक बात बताई होगी बेटा, आप मैं आपकी बात का बुरा नहीं मान रहा हूं, सही। एक कल मैंने आपसे एक चीज कही होती कि जो शिक्षण है ना, मैंने कल आपको एक बात कही होगी, शिक्षण कला एवं विज्ञान है। कि तुम तो नादान हो इसलिए बता रहा हूं। शिक्षण क्या है? कला और विज्ञान है, दो चीज है। कल मैंने इस पर बहुत चर्चा की थी कि शिक्षण क्या है, कला और विज्ञान है। कला का मतलब होता है तरीका, विज्ञान का मतलब होता है निरंतरता। ये मेरा तरीका है जैसे मैं पढ़ाता हूं, आपका तरीका कोई और हो सकता है या किसी और टीचर का तरीका और हो सकता है, लेकिन मेरा तरीका जो है वो मेरा तरीका है। यह मेरी कला क्या है, एक मेरी कला है। और शायद ऐसा हो सकता है, हाँ, तो ये शिक्षण में कला और विज्ञान दोनों है। ये मेरा तरीका है कि मैं किस तरीके से बीच में बात करते हुए पढ़ाता हूं या कौन कौन से उदाहरण देकर पढ़ाता हूं। अब इसको आप टाइम वेस्ट समझें या बिना टाइम वेस्ट समझें, ये आपका लुकआउट है। मेरा लुकआउट है कि आपको मैं सिलेबस टाइम पर पूरा करवा के दूंगा। अब ये चाहे टाइम खराब हो या सही हो, मैं आपको सिलेबस टाइम पर पूरा कराऊंगा, बस खत्म बात। बेटा जिस कॉलेज में आप पढ़ने जाती हो ना, उन कॉलेज में मैं बहुत समय पहले पढ़ा चुका हूं। Very good. चलिए अब आइए साथियों, शैक्षणिक प्रबंधन की बात कर ली। इसे कहते हैं औपचारिक शिक्षण या ऑफिशियली शिक्षण कहते हैं। औपचारिक शिक्षण का मतलब होता है नियमबद्ध तरीके से अगर हम कहीं कॉलेज विश्वविद्यालय में पढ़ते हैं तो इसको औपचारिक शिक्षण कहेंगे।
एक होता है अनौपचारिक शिक्षण। अनौपचारिक शिक्षण का मतलब होता है कि जहां हम किसी कॉलेज, किसी विश्वविद्यालय की चार दीवारी में बंद कर ना रहें, उसको अनौपचारिक शिक्षण कहेंगे। समस्त बाध्यताओं से मुक्त होता है, औपचारिक शिक्षण के विपरीत होता है। इसे प्रौढ़ शिक्षा या एजुकेशन भी, इसको एजुकेशन शिक्षा। आपने देखा होगा ना, पहले घर घर शिक्षा थी, आंगन शिक्षा आपके द्वार, ऐसे जो स्कीम जो चली थी वो एक प्रकार से अनौपचारिक शिक्षा में थी। शिक्षण तो प्राप्त हो रहा था लेकिन किसी पर्टिकुलर समय स्थान पर नहीं हो रहा था, जहां जो मिल रहा था उसको साक्षर बनाते चलो की मुहिम थी। ओके, इसे कहते हैं अनौपचारिक शिक्षण। अब देखो, आप मुझे बताओ, आप औपचारिक शिक्षण का मतलब समझ गए हो, जहां पर किसी स्कूल दफ्तर के एक समय पर साहब काम होता हो औपचारिक, जहां पर किसी चीज की बाध्यता ना हो, समय की बाध्यता ना हो कि यार यहां जाकर पढ़ना है, इसको अनौपचारिक कहते हैं। निरौपचारिक का मतलब होता है जैसे इग्नू या दूरस्थ एजुकेशन जो होती है ना, वहां पर थोड़ी बाध्यता रहती है, थोड़ी फ्रीडम रहती है। जैसे इग्नू है, इग्नू में एक समय पर एग्जाम लगेगी, ये बाध्यता है, लेकिन आपको कहीं जाना नहीं पड़ेगा, ये फ्रीडम है। इनको कहते हैं साथियों निरौपचारिक शिक्षण। तो अब आपने तीनों समझ लिया, औपचारिक शिक्षण किसे कहते हैं, अनौपचारिक शिक्षण किसे कहते हैं और निरौपचारिक शिक्षण किसे कहते हैं। अब मैं आइए फिर से आप लोगों का रिवीजन करा देता हूं कि आज हमने क्या क्या पढ़ा है, ताकि एक एक चीज हमको कंठस्थ हो जाए। सबसे पहले आज हमने शिक्षण के उद्देश्य पढ़े कि क्या शिक्षण का उद्देश्य है, एक बार मोटी मोटी नजरों से देख लीजिए। फिर उसके बाद में हमने शिक्षण की विशेषता पढ़ी, ये हमारी शिक्षण की विशेषता हो गई। फिर उसके बाद में हमने शिक्षण के प्रकार पढ़े। सबसे पहले शासन व्यवस्था के आधार पर शिक्षण पढ़ा, फिर मैंने निरंकुश शिक्षण के बारे में बताया, फिर मैंने आपको लोकतांत्रिक शिक्षण के बारे में बताया, फिर मैंने आपको हस्तक्षेप रहित शिक्षण के बारे में बतलाया। इसके बाद में मैंने पढ़ाया आपको नंबर 2 अधिगम स्तर के आधार पर, यानी सीखने के आधार पर, स्मृति स्तर पर पढ़ा दिया, जो पहले के जमाने में रटंत विद्या पर काम होता था वो अवबोध यानी समझ समझ कर पढ़ाने के आधार पर भी करा दिया 2। उसके बाद में विमर्शी स्तर का शिक्षण क्या होता है, विमर्शी स्तर का मतलब आपस में बातचीत करके डिस्कशन करके जो शिक्षण होता है वो पढ़ा दिया। उसके बाद मैंने थर्ड नंबर का था शैक्षिक शिक्षण प्रबंधन। औपचारिक शिक्षण का मतलब आपको आ गया कि औपचारिक शिक्षण का मतलब होता है किसी स्कूल कॉलेज में किसी पर्टिकुलर जगह टाइम पर जाकर कोई चीज की पढ़ाई होती है। उसके बाद में आपको मैंने अनौपचारिक शिक्षण का बता दिया, फिर मैंने आपको निरौपचारिक शिक्षण के बारे में बता दिया। अब बताओ यहां तक कोई समस्या आपको है क्या? एक भी बिंदु ऐसा हो जो आपको समझ ना लगा हो, बिंदु समझना चाहिए कि सर ये नहीं समझे तो उसको मैं समझा देता हूं। बताओ सर सिलेबस प्रोवाइड करवा दीजिए ऐप पर। मैंने ऑलरेडी बेटा सिलेबस डाल रखा है ऐप पर, मैंने सारे सब्जेक्टों का सिलेबस डाल रखा है, केवल एक का नहीं, सबका। देखो एक भी स्टूडेंट से मैं ये नहीं कहूंगा कि तुम घर जाकर पढ़ो रटो, क्लास में इतना पढ़ो कि क्लास में पढ़ाई हुई चीजें आप भूले ना। मैं क्लास के बाहर आपको पढ़ने का मौका ही नहीं दूंगा। पेपर 1 आपको बाहर पढ़ने की जरूरत ही नहीं है कि आप सेल्फ स्टडी करो, फलाना करो, ढिकाना करो, क्योंकि मैं थ्योरी की एक एक चीज समझाऊंगा यहां पर, और फिर मैं प्रैक्टिस भी करवाऊंगा यहीं पर ही, क्योंकि अब हमारे पास खूब समय है एग्जाम तक का। अंतर विनिमय का मतलब होता है जो आदान प्रदान होता है बेटा, एक प्रकार से जो व्यापार होता है या किसी चीज का लेन देन होता है, उसको कहते हैं अंतर विनिमय। पूनम सक्सेना जी बता दिया, योगेश भाई बता दिया। मंजू सर कह रहे हैं कि आपके पढ़ाने कौन भूल सकता है सर, जीवन के एक्सपीरियंस से जोड़कर पढ़ाते हो आप। बिल्कुल, देखो आप कोई भी चीज को लंबे समय तक अगर याद रखना चाहते हो तो अपने जीवन के अनुभव को जोड़कर समझो। अब मैं एक उदाहरण देता हूं आपके सामने। आपका कोई दोस्त है, आपकी कोई दोस्त है आपकी, ये आप हैं, ये कौन है? आप हैं। ये कौन है? आप हैं। ये आप हैं, ये आप। आपका कोई एक दोस्त है, ये आपका दोस्त है, और दोस्त के साथ उसका कोई एक दोस्त आया, आपने बातचीत करी, आपकी बातचीत हुई, इसका नाम है क्या नाम लिखूं? इसका नाम है राम, इसका नाम है राम, इसका नाम है अनूप, और ये आप हैं, और आपका नाम है राधा। अब आप दोनों तीनों में इंट्रोडक्शन हुआ, तो राधा राम के साथ साथ अनूप से भी मिली, तो अनूप ने राधा को नंबर दिया, तो राधा इसका नाम कैसे ऐड करेगी मोबाइल में? राम अनूप।
ऐसे ऐड करते हैं ना, ताकि ये पता लगे कि जो अनूप है वो राम का दोस्त है। मोबाइल में तो ऐसे ऐड करता हूं, अगर कोई मेरे दोस्त का कोई दोस्त आता है ना तो मैं दोस्त के नाम के साथ उसका नाम लिखता हूं, ताकि मुझे पता रहे कि उसका दोस्त है ये। वाया लिंक बनाकर चलना, तब जाकर हम लिंक बनाकर चीजों को याद रख सकते हैं। समझे आप? तो लिंक बनाकर चलने, जीवन में कहानी के आधार पर अगर हम पढ़ते जाएंगे तो ही हम सीखेंगे, अन्यथा हम लोग नहीं सीख पाएंगे। सर यूनिट वाइज टेस्ट करा देना, पहले एक यूनिट को कंप्लीट होने दो फिर टेस्ट कराएंगे। बिल्कुल श्वेता मान लिया, पर बेटा अभी यूनिट को कंप्लीट होने दो, 10 दिन में या 12 दिन में हम लोग यूनिट कंप्लीट कर लेंगे, फिर करा देंगे। निरौपचारिक शिक्षण फिर से बता दीजिए सर, काजल कह रही है। देखो अब मैं आपको फिर से पूरा शिक्षण समझा देता हूं। औपचारिक, अनौपचारिक और निरौपचारिक, तीन प्रकार के शिक्षण है हमारे। पहला शिक्षण है औपचारिक। औपचारिक जैसे स्कूल, कॉलेज या कोई संस्था, अगर हम पर्टिकुलर जगह जाकर पढ़ेंगे, जैसे आप कहीं स्कूल में जाकर पढ़ोगी या कॉलेज में जाकर पढ़ोगी तो एक पर्टिकुलर समय पर जाओगी, भाई 10 बजे से कॉलेज स्कूल लगेगा और 4 बजे छुट्टी होगी, 10 से 4 वहां पर पढ़ोगी। उसमें उसी चार दीवारी के अंदर आपको सिलेबस रहेगा, उसी के अनुसार आपको पढ़ना है, ठीक है, उसी के अनुसार आपको पढ़ना है और उसी के अनुसार आपको समझना है। ये हो गया हमारा औपचारिक शिक्षण, ठीक, ऑफिशियली जिसे कहते हैं। इसके बाद में आ गया है अनौपचारिक शिक्षण। अनौपचारिक शिक्षण का मतलब क्या होता है कि जहां पर कोई समय की बाध्यता नहीं होती, आप कहीं भी सीख सकते हो। आपके दोस्त ने आपको सिखा दिया, आपने पार्क में बैठकर सीख लिया, हाँ, किसी के ख्यालों से कुछ सीख लिया, इसे कहते हैं अनौपचारिक शिक्षण, जिसका कोई ऑफिशियली वो नहीं हो। जैसे आपका कोई टीचर है, ओके, अनौपचारिक शिक्षण है, उसका मतलब जैसे आप किसी के पार्क में डिस्कस कर रहे हो, कहीं कहां पढ़ रहे हो, आपने यूट्यूब पर कोई वीडियो देख लिया, आपने फेसबुक पर कोई वीडियो देख लिया, वहां से कुछ सीख गए हो, इसको कहते हैं अनौपचारिक। औपचारिक हो गया, अनौपचारिक हो गया, और एक है साथियों निरौपचारिक। कौन सा है? एक ये है, ये वाला देखो, ये वाला निरौपचारिक।
निरौपचारिक का मतलब होता है जिसमें औपचारिक प्लस अनौपचारिक मिला हो, यानी कि जैसे इग्नू, IGNOU, IGNOU क्या है? मान लो इग्नू है, उसमें औपचारिक चीजें क्या है? उसके अंदर औपचारिक चीजें ये हैं कि आपकी पर्टिकुलर सिलेबस के अंदर पर्टिकुलर समय पर आपकी एग्जाम लगेगी। लेकिन अनौपचारिक क्या है कि आपको कॉलेज स्कूल नहीं जाना, आपके घर बैठे ही काम करना है, यानी कि आपको थोड़ा फ्रीडम, थोड़ी छूट, मिक्स कॉम्बो निरौपचारिक है। अब बताओ, किसी को तीनों शब्दों को समझने में दिक्कत है? औपचारिक, अनौपचारिक और निरौपचारिक। बोलो, बताइए, बोलिए, कोई किसी को भी समस्या XYZ कोई देखो क्लास में टॉपिक से संबंधित बात करने में नहीं शर्माना कभी भी, अनर्गल बात करने में भले ही शर्म कर जाना, लेकिन टॉपिक तो आप खुलकर कह सकते हो सर ये समझ नहीं आया। अनौपचारिक, औपचारिक और निरौपचारिक, बताइए, सबको समझ आ गया पक्का? चलिए, तो आज हमने क्या कर दिया, 3-4 टॉपिक्स को एक साथ पढ़ लिया है और आज आपको सबको नोट्स भी मिल जाएंगे। मैंने नोट्स कल देने वाला था, इसलिए नहीं दिया कि मैं चाह रहा था ये वाले चीज भी इसमें कंपाइल करके दूं। देखो नोट्स देने के दो तरीके रहेंगे, मैं आपको फिर से बता दूं। सबसे पहले क्लास के साथ साथ नोट्स देंगे और जैसे ही पूरा यूनिट कंप्लीट हो जाएगा फिर मैं एक साथ दूंगा सबको, फिर एक साथ दूंगा और पुरानों को डिलीट कर दूंगा ताकि आप कंफ्यूजन ही ना रहे आपके मन में। ऐसे करेंगे, अभी तो मैं क्लास के साथ साथ दे दूं ताकि आप पढ़ते रहो, और जैसे यूनिट कंप्लीट हुआ फिर मैं पूरी यूनिट का एक ही नोट्स दे दूंगा आर पार, ताकि आप प्रिंट निकलवाओ, पढ़ो, क्रम से मिल जाएगा सब कुछ। नहीं तो टुकड़ों के नोट्स ना कंफ्यूज हो जाओगे टुकड़ों के नोट्स में। फिर मैं क्या करूंगा, एक साथ दे दूंगा और पुराने नोट्स को डिलीट कर दूंगा। अलग अलग जो क्लास के आधार पर दिए ना उनको डिलीट कर देंगे। जैसे अभी मैं क्लास के आधार पर दे रहा हूं, इनको मैं बाद में डिलीट कर दूंगा क्योंकि मैं एक साथ बंच बनाकर दे दूंगा। नोट्स कैसे बनाने हैं तनिषा, ये मैं कल की क्लास में आपको समझाऊंगा क्योंकि आपने बेटा लेट ज्वाइन किया है, फिर से समझा दूंगा। Okay, thank you. अब मिलेंगे कल की क्लास में। टीचिंग एप्टीट्यूड को अगले हम 5, 7, 10 दिन में कंप्लीट कर देंगे। अब हम कल की क्लास में समझाएंगे निखत जो भी समझाएंगे, अब हम कल मिलेंगे। Thank you guys, love you all, ख्याल रखो अपना, और कल पढ़ेंगे। अब हिंदी वाले स्टूडेंट आज रात को 8 बजे आना, सारी प्लानिंग प्लॉटिंग वहीं करेंगे। Thank you. हाँ, कोई किताब नहीं लेनी अजय, इस बात का मेक श्योर करके रखना है, किताबें नहीं लेनी, मेरे नोट्स अपडेट होकर आते हैं। Thank you.
यार आप लोगों ने यार रेटिंग नहीं दी एप्लीकेशन पर जाकर, आप लोगों ने रेटिंग नहीं देते हो एप्लीकेशन पर जाकर ना। आप में से बहुत कम लोगों ने रेटिंग दी। एक बार एप्लीकेशन पर जाओ प्ले स्टोर के अंदर, प्ले स्टोर में अपना प्रोफेसर ढूंढो और वहां पर अच्छी अच्छी रेटिंग लिख दो यार, थोड़ा सा मजा सा आ जाएगा, क्योंकि इतने सारे डाउनलोड्स हो गए, रेटिंग अपनी बहुत कम है। बच्चे रेटिंग तो दो यार। एप्लीकेशन खोलो, मतलब अपना प्रोफेसर खोलना प्ले स्टोर पर, प्ले स्टोर पर अपना प्रोफेसर खोलो, वहां पर रेटिंग देने का ऑप्शन आता है। Thank you. जो पहले दे चुके हैं और दे दो। Thank you guys. ठीक है निकिता, मैं बात कर लूंगा मैडम से।